ब्रिटिश बिग्गानीरा हुशियार करे दिये बोले छेन, शास्त बिधी जोदी आरो कोठोर करा ना होए, जानुवारी माशे करोना वाईरासेर ओमिक्रोन वेरियंटेर संक्रमन ब्यापोक भावे बेडे जाबे, आर वेक्सिनेर कार्जोकारीतार उपर निर्भर करवे मान ब्रिटिश बिग्ग्गानीरा, एई मोडेलेर भीत्ती तेई तारा एई शातर कोता उच्चारण कर लेन, विग्ग्ग्गानीरा बोल्छेन, परिस्थिती जोदी बेशी खाराप होए जाए, ताहले अंतोतो हास्पातानेर ओपर चापकमानर जन्न होले हो, सब्चे कोठोर शास्तविधी प्रविग करते होते पारे, आर सब्चे कोठीन शास्तविधीर मद्धेरोये छे लोकडाउन, एदिके कोरोनार विरुद्धे सक्ति शाली प्रतिरुद व्यवस्ता गोडे तुलते, पूर्ण उद्धो मिये एगिए जाच्छे नियोमीतो टिकादान कर्मोश शाथे चल छे बूस्टार जेब कर्मोशुचियो, नतुन बिसलेशने जाना जाए, दुई डोज वेक्सिन ग्रहन करा थाकले हो, ओमिक्रने आक्रांतो हुआ थेके रक्खापावा शम्भब नए, जोदि बूस्टार डोज ग्रहन करा होए, ता हले ओमिक्रने आक्रांतो पचत्तुर सतांग्षा शुरक्खापावा सम्भब, दितियो एबंग तृतियो डोज थाकले गुरुतरो अशुस्त होआ थेके शुरक्खापावा जेते पारे, तबे ठिक कोतटा शुरक्खी तो थाका जाबे, ता याखनो औस पस्ट. एपोर जोन्तो देशेर सब्चे बेशी ओमिक्राणा क्रांतो मानोशेर संधन पावा अगे छे लॉंडने, पाशापाशी ब्रिटेनेर अधिकांग्षोस्थाने एई वाईरास दुरूतो छोडिये पोड छे, संक्रमनेर गोती मंथर करार लोखे, मास्केर ब्यवहर शॉरकारेर पोखो थेके नीड़ देशनाओ जारी कोरा होए छे शोनी बाट थेके स्कोटलेंडे आबार आइसोलेशनेर नियोम काट जो कर होए छे पुरिवारेर केऊ करोना आक्रांतो होले, पुरिवारेर अन्नो सदस्षोदेरो दोस दिनेर आइसोलेशनेर जेते होबे करोना नेगेटिव होले, वेक्सिनेर दुईडोस ठाकलेओ, आइसोलेशनेर एईनियोम पालन कुरते होबे Even if this variant produces slightly milder disease, there's an open question on that What politicians are worried about is the strain on our health service I think what they'll be discussing this weekend and cabinet meets on Tuesday will be, have we gone far enough or do we need to do more particularly over the next few weeks to restrict people mixing so the health service doesn't become overwhelmed and that's the main concern I run a family of seven and it's a limited of three so I'm very worried about how this is going to impact on them It will be disappointing for relatives, it will be extremely disappointing for the residents but it's the world that we live in and we can't risk getting this virus back into our care services